अच्छा, असम्पशन ऑफ हाइपोथेसिस टेस्टिंग की हम बात करेंगे। स्टैट्स में यूजुअली जब भी हम कोई टेस्ट यूज़ करेंगे तो आप उससे पहले उसकी असम्पशन्स देखेंगे। मतलब अगर हम जी टेस्ट यूज़ करते हैं उसकी एक असम्पशन्स हैं, आप एफ टेस्ट यूज़ करते हैं उसकी असम्पशन्स हैं। तो असम्पशन्स का मतलब क्या होता है? असम्पशन्स पूरी होना बड़ी ज़रूरी है और वो एक्यूरेटली पूरा होना ज़रूरी है ताकि हम सही इन्फ्रेंस और सही कंक्लूजन ड्रॉ कर सकें। लेट्स टेक एन एग्जांपल। मसलन आप किसी अपने दोस्त के घर गए हैं और आपने बेल दी है दरवाज़े के ऊपर और आपने दो दफ़ा बेल दी है and you waited for three और फोर मिनट्स, लेकिन किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। अब आप बड़े उदास होके वापस आ गए हैं और आपने कहा है कि यार, अब आपकी डिफरेंट अजम्पशंस हो सकती हैं। आप कह सकते हैं कि he or she didn't like me, that's why she didn't open the door. और आप कहेंगे कि ये है ही बुरा, देखो मैं गया हूँ और इसने दरवाज़ा नहीं खोला। और ये भी हो सकता है कि आप कहें कि शायद वो बिज़ी होगा, आप कहें कि शायद वो घर पे ही ना हो, आप कहें कि शायद इलेक्ट्रिसिटी ना हो, आप कहें कि शायद बेल की आवाज़ ना गई हो। So you will make some assumptions about this scenario और उसी अजम्पशंस की बेसिस पे आप एक कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे अबाउट दैट पर्सन। सो उन अजम्पशंस का ठीक होना बड़ा ज़रूरी है। जैसे हो सकता है कि आपने अजम्पशन ये बनाई हो और गुस्सा भी आया हो यकीनन कि उसने दरवाज़ा नहीं खोला, लेकिन अगर हो सकता है उसकी लाइट गई हो या फिर बेल ख़राब हो या फिर वो सो रहा हो या फिर वो वॉशरूम में हो, उसको आवाज़ ना गई हो, बहुत से रीजंस हो सकती हैं। आपने एजम्पशंस का ठीक होना ज़रूरी है। इसी तरह स्टैट्स में भी जब हम कोई भी टेस्ट लगाते हैं उससे पहले हम कुछ एजम्पशंस बिल्ड करते हैं कि ये चीज़ें इस तरह से होंगी और फिर हम उसकी एजम्पशंस को ले कर के एक टेस्ट लगाते हैं और फिर उस टेस्ट रिजल्ट्स के ऊपर हम इन्फ्रेंस ड्रॉ करते हैं। सो टेस्टिंग हाइपोथेसिस में जो बेसिक एजम्पशंस, पहली तो है कि रैंडम सैम्पलिंग हम कहते हैं। रैंडम सैम्पलिंग का मतलब है कि आप प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यूज़ करते हैं और उसमें आपको नोन चांसेस होते हैं of each individual to be selected in the sample, known and equal chances होते हैं। सो जी टेस्ट के लिए पर्टिकुलरली हमारी रैंडम सैम्पलिंग है। उसके बाद हमारी इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन की एजम्पशन है कि जो भी सैंपल आपने लिया है उस हर सैंपल इंडिपेंडेंट हो, यानी कि वो डिपेंड ना कर रहा हो दूसरे के ऊपर। तीसरा हमारी एजम्पशन एक म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी होने चाहिए, uh, यानी um, जैसे फ़र्ज़ करें अभी नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में हमने बात की है, तो ये दोनों इवेंट्स जो हैं वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब है कि either one can happen, they both cannot occur at a same time, वो दोनों इकट्ठे अकर नहीं हो सकते। या तो आपका नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगा तो या फिर आपका रिसर्च हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगा। um, दोनों इकट्ठे ऐसा नहीं हो सकता कि वो दोनों रिजेक्ट हो जाएं। तीसरी जो है वो है कि value of standard deviation is unchanged by the treatment.
इसका मतलब है कि अगर फ़र्ज़ करें आपने एक अननोन पॉपुलेशन में से सैंपल ड्रॉ किया है और उस सैंपल के ऊपर एक ट्रीटमेंट लगाई है, मसलन मैंने कोई ट्रेनिंग दी है स्टूडेंट्स को कि ट्रेनिंग के बाद उनका फिर आ, कितनी परफॉर्मेंस में या लर्निंग में चेंज आया, तो इसका मतलब है कि हमारी स्टैंडर्ड डिविएशन बेसिकली वेरिएबिलिटी है ना, हमने पढ़ा हुआ है कि हर वैल्यू अपने मीन से कितना डिविएट कर रही है। तो अब जो असल सैंपल पॉपुलेशन के अंदर डिविएशन है वो बेसिकली बरकरार रहेगी उस ट्रीटमेंट के देने के बाद भी। So we assume that the standard deviation for the unknown population after the treatment is the same as it was for the population before. ऐसे ही जैसे फ़र्ज़ करें कि आपके पास पहले सबके पास सौ सौ रुपये थे, या फिर कुछ लोगों के पास सौ रुपये थे, कुछ के पास हंड्रेड फिफ्टी थे, कुछ के पास टू हंड्रेड थे। मैंने सबको फिफ्टी फिफ्टी और दे दिए। अब उनका जो डिविएशन है आपस की वो स्टिल सेम रहेगी, यानी जिनके पास हंड्रेड थे वो वन फिफ्टी हो गए, वन फिफ्टी वालों के पास टू हंड्रेड हो गए, टू हंड्रेड के पास टू फिफ्टी हो गए। सो जो पहले से पॉपुलेशन के अंदर डिविएशन थी वो उसी तरह से रहेगी। So this is also assumption. ये जब हम टेस्ट करेंगे उसमें मैं आपको स्पेसिस में बताऊंगी कि हम कैसे इसको एज्यूम करते हैं। और जो चौथी अजम्पशन है वो है normal sampling distribution. Normal sampling distribution का मतलब है कि for hypothesis with the Z score the unit normal table is used to be identify the critical region. इसी तरह अगर आपने जेड टेस्ट है, टी टेस्ट है, तो आप उसी के टेबल्स में से ही उसके वैल्यूज़, क्योंकि वो स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशंस हैं और आप उसी के मुताबिक उनकी क्रिटिकल वैल्यूज़ और अल्फ़ा वगैरह फाइंड आउट करेंगे।